Hello Friends, Welcome to my channel, मया की रसोई काना की फुरुवारी आज हम नौरात तिवरत के लिए कुट्टू के आंटे से अप्पे बनाएंगे, चलिए अप्पे बनाना सुरू परते हैं कुट्टू के आंटे से अप्पे बनाने के लिए हमने लिया है आधा कटोरी दही है एक कटोरी कुट्टू का अंटा है, धनियक बत्ती है कुछ, अद्रक हरी मिर्च को हमें पेश्ट बना लिया है, सेधा नमक है, काली मिर्च है, एक सिम्ला मिर्च हमने काट लिया है, और एक गाजर को हम कद्दू कस कर लिया है, आप अगर चाहें तो आलू भी गीस के डाल सकत सबसे पहले हम कुट्टू के आठे को और दही को मिलाएंगे इसी बावल में हम कुट्टू का आठा लेंगे दही डालेंगे गाजर एक कटी हुई सिम्ला मिर्च है सिम्ला मिर्च आपको छोटी चोटी टुक्डे में काटना है और गाजर को ग्रेट करना है अद्रक और हरी मिर्ची का पेश्ट है सेंधा नमक है काली मिर्च का फ्लिवर बहुत अच्छा आता है इसलिए हमने थोड़ी सी काली मिर्च ली है इसमें हम धन्याग पत्ती भी काट के अट करेंगे हम पहले धन्याग पत्ती को बारी काट लेते हैं धन्यागी पत्ती भी हम काट के डाल दे रहे हैं सभी चीजों को हम अच्छे से मिला लेगे इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी याट करेंगे कुट्टू के आटे की जगह आप सिंहाणी का भी आटा ले सकते हैं साबुदाने से भी बना सकते हैं साबुदाने को हलका सा रोष्ट करके उसका कच्चा बन खतम हो जाए और उसको मिक्सी में पीस के बारी उसका भी बना सकते हैं सभी चीजों को हमें अच्छे से मिला लेना है और पांच मिनट के लिए हम इसको ढपके रख देंगे घोल हमारा तयार हो गया है सभी चीजों को हमने अच्छे से मिला लिया है इसमें हम एक छोटे चमच कोई भी रिफाइन डायल आप आड़ कर सकते हैं एक चमच रिफाइन डायर करेंगे छोटे चमच से और क। थोड़ा-सा मतार के दाने के बरागर हम इसमें सोडा डालेंगे इतना सोडा हमें डालना है जोड़े चमच से बहुत ही गम है इतना आप देख सकते हैं इतना ही सोडा हमें एड करना है यह खाने वाला मीठा सोडा होता है फ्रेंड्स, बहुत लोग नौराति बरत में सामा का चावल खाते हैं ऐसावा का छाह का खाते हैं खिचिडी बना करके और भी तरहतरा की चीजे बनाके लेकिन हमारे हैं पुर्वानचल में सामा का चावल बृत में नहीं खाय जाता है इसलिए हमने सामा के चावल की बृत के लिए कोई भी रेस्पी नहीं डाली है बेटर हमारा बनकर त्यार है अब हम गैस आन कर लेते हैं गैस हमने आन कर दिया है और अप्पे के साचे में हम थोड़ा थोड़ा डिफाइन डालेंगे तेर हमारा गरम हो चुका है इसमें थोड़ा थोड़ा बेटर हम डालेंगे इस तरह से सभी खाने को हम भर देंगे सभी साचों में हमने बेटर डाल दिया है गैस मीडियम करके इसको हम ढग देंगे एक मिनिट बाद हम चेक करेंगे एक मिनिट होगा है हम चेक कर लेते हैं अप्पे मारा बहुत ही अच्छा फुला फुला बन रहा है सभी को हम इस तरह से परड़ देंगे सभी अप्पे को हमने पलट दिया है अब इसको हम एक मिनिट के लिए और ठक देंगे फिर हम चेक करेंगे एक से एड़ मिनिट हो गए हैं अब हम चेक कर लेते हैं बीच में भी एक बार हमने चेक किया था आप देख सकते हैं अप्पे हमारा पुरी तरह से बन करके त्यार है इसको हम निकाल लेंगे और दूसरी बार हम इसी तरह से साचे में पहली बार हमें थोड़ा सा तेल ज्यादा लगन डालना पड़ता है उसके बार तेल इसमें बहुत ही कम लगता है आप चाहें तो न भी डालें ब्रत में खाने के लिए कम तेल में बनी बहुत ही अच्छी चीज है ये फ्रेंड्स ये सभी अप्पे हमने निकार लिया है इसी तरह से हम सेज जो बेटर बचा है इसका भी बनाएंगे दुबारा हम आईल नहीं डाल रहे हैं क्योंकि पैन हमारा अच्छे से ग्रीस है इसी में हम डाल देंगे सभी बेटर को हमने साचे में डाल दिया है उपर से हम हलका हलका आईल डाल देंगे दो दो बूत के लगवग हमें डालना है और एक से डेड़ मिनट के लिए हम इसको ढख देते हैं गैस का फ्लेम हम मेडियम रखेंगे जब तक अप्पे हमारा हो रहा है तब तब हम मुंफली की चटनी बना ले रहे हैं फ्रेंड्स मुंफली की चटनी तब वीडियो हमने डाला है आप देख सकते हैं मुंफली की चटनी में आपको लहसुन के वाल इसकिप करना है मिर्चा और धनिया डाल करके आप चटनी बना सकते हैं सेधा नमग डाल के राई यो करीपता से तड़का देना होगा एक से डेड़ में ठो गए हैं हम चेक कर लेते हैं अब में हमारा बिल्कुल बन करके त्यार है इसको भी हम निकाल लेंगे गैस हम बंद कर देते हैं हमारा ब्रत स्पेशल अप्पे बन करके त्यार है इस तरह से कम तेल वाला नास्ता आप नौरा तिल ब्रत ने बनाईए परिवार के साथ खाईए फ्रेंड्स एक हम आपको दिखाते हैं कितना साफ्ट बना है आप देख सकते हैं इस तरह से आप बनाईए बच्चों के साथ खाईए अपने अन्भों हमारे साथ सेर कीजिए वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए कमेंट करिए जै माता की